Ipc में आज हम लोग जानेंगे साधारण अपवाद, जो कि अध्याय चार में दी हुई है। सेवेंटी सिक्स, विधि द्वारा आबद्ध या तथ्य की भूल के कारण अपने आप को विधि द्वारा आबद्ध होने का विश्वास करने वाले व्यक्ति द्वारा किया गया कार्य। सेवेंटी सेवन, न्यायिक कार्य करने हेतु न्यायाधीश का कार्य। सेवेंटी एट, न्यायालय निर्णय या आदेश के अनुसरण में किया गया कार्य। सेवेंटी नाइन, विधि द्वारा न्यायानुमत या तथ्य की भूल से अपने को विधि द्वारा न्यायानुमत होने का विश्वास करने वाले व्यक्ति द्वारा किया गया कार्य। धारा अस्सी, विधिपूर्ण कार्य करने में दुर्घटना। धारा इक्यासी, कार्य जिससे अपहानि कारित होना संभाव्य है किंतु जो आपराधिक आशय के बिना या अन्य अपहानि के निवारण के लिए किया गया हो। धारा बयासी, सात से कम सात से कम आयु के शिशु का कार्य। धारा तिरासी, सात से ऊपर किंतु बारह वर्ष से कम आयु के अपरिपक्व समझ के शिशु का कार्य। धारा चौरासी, विकृतचित्त व्यक्ति का कार्य। धारा पचासी, ऐसे व्यक्ति का कार्य जो अपने इच्छा के विरुद्ध मत्ता होने के कारण निर्णय पर पहुँचने में असमर्थ है। धारा धारा एक सेकेंड धारा छियासी, किसी व्यक्ति द्वारा जो मत्ता में किया गया अपराध जिसे विशेष आशय या ज्ञान का होना अपेक्षित है। धारा सत्तासी, संपत्ति सम, सम्मति से किया गया कार्य जिससे मृत्यु या घोर उपहति कारित करने के आशय ना हो और ना उसकी संभाव्यता का ज्ञान हो। धारा अठासी, किसी व्यक्ति के फायदे के लिए सम्मति से सद्भाव पूर्वक किया गया कार्य जिससे मृत्यु कारित करने का आशय नहीं है। धारा उनासी, संरक्षक द्वारा किसी संरक्षक द्वारा या उसकी सम्मति से शिशु या उन्मत्त व्यक्ति के फायदे के लिए सद्भावना पूर्वक किया गया कार्य। धारा नब्बे, सम्मति जिसके संबंध में यह ज्ञान हो कि यह भय या भ्रम के अधीन दी गई है। धारा इक्यानवे, ऐसे कार्यों का अपवर्जन जो कारित अपहानि के लिए भी स्वतः अपराध है। धारा बानवे, सम्मति के बिना किसी व्यक्ति के फायदे के लिए सद्भावना पूर्वक किया गया कार्य। धारा तिरानवे, सद्भावना पूर्वक दी गई सूचना। धारा चौरानवे, वह कार्य जिसे करने के लिए कोई व्यक्ति धमकियों द्वारा विवश किया गया है। धारा पचानवे, तुच्छ तुच्छ अपहानि कारित करने वाला कार्य। धारा छियानवे, प्राइवेट प्रतिरक्षा में की गई बातें। धारा सत्तानवे, शरीर तथा सम्मति की प्राइवेट प्रतिरक्षा का अधिकार। धारा अट्ठानवे, ऐसे व्यक्ति के कार्य के विरुद्ध प्राइवेट प्रतिरक्षा का अधिकार जो विकृतचित्त आदि हो। धारा 99 कार्य जिसके विरुद्ध प्राइवेट प्रतिरक्षा का कोई अधिकार नहीं है। धारा 100 शरीर की प्राइवेट प्रतिरक्षा के अधिकार का विस्तार मृत्यु कारित करने पर कब होता है? धारा 101 कब ऐसे अधिकार का विस्तार मृत्यु से भिन्न कोई अपहानि कारित करने तक का होता है? धारा 102 शरीर की प्राइवेट प्रतिरक्षा के अधिकार का प्रारंभ और बना रहना। धारा 103 कब सम्मति की प्राइवेट प्रतिरक्षा के अधिकार का विस्तार मृत्यु कारित करने तक का होता है? धारा 104 ऐसे अधिकार का विस्तार मृत्यु से भिन्न कोई अपहानि कारित करने तक का कब होता है? धारा 105 सम्मति में सम्मति की प्राइवेट प्रतिरक्षा के अधिकार का प्रारंभ बना रहना। धारा 106 घातक हमले के विरुद्ध प्राइवेट प्रतिरक्षा का अधिकार, जबकि निर्दोष व्यक्ति को अपहानि होने की जोखिम है। आइए अब हम देखते हैं कि साधारण अपवाद के कुछ एमसीक्यू। पहला सवाल, भारतीय दंड संहिता के अध्याय चार किससे संबंधित है? सामान्य अपवाद। विधि का भूल क्षम्य नहीं है, सिद्धांत का अर्थ है विधि के मूल भूल माफी का अधिकार नहीं होता। तीसरा, तथ्यों की भूल क्षम्य है का सिद्धांत का अर्थ है तथ्यों की भूल माफी का आधार होता है। तथ्यों की भूल क्षम्य है का सिद्धांत भारतीय दंड संहिता किस धारा में संबंधित है? धारा 76। भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत तथ्य की त्रुटि के बचाव के लिए कार्य अवश्य ही उचित होना चाहिए, साथ ही सद्भावनापूर्वक किया गया होना चाहिए। क जो न्यायालय का एक अधिकारी है, न्यायालय द्वारा ख को गिरफ्तार किए जाने के आदेश पर समुचित जांच के बाद च के ख का ख होने का विश्वास करते हुए च को गिरफ्तार कर लेता है। क के द्वारा क्या त्रुटि है? तथ्यों की भूल की। क एक पुलिस अधिकारी है जो बिना वारंट के च को पकड़ लेता है, जिससे हत्या की है। क ने कौन सा अपराध किया है? कोई अपराध नहीं। भारतीय दंड संहिता निम्नलिखित में कौन सी धारा के अंतर्गत न्यायालय के निर्णय के आदेश के अनुसरण किया गया कार्य अपराध नहीं होता? धारा 78। निम्नलिखित में कौन कथन निम्नलिखित कथन भारतीय दंड संहिता के किस धारा के अंतर्गत सही है? धारा 78 के अंतर्गत। क एक पुलिस अधिकारी है, न्यायालय उसे ख को गिरफ्तार करने का आदेश देता है। समुचित जांच और ख और ग के ख होने का विश्वास करते हुए वह ग को गिरफ्तार कर लेता है। इस मामले में वह तथ्यों की भूल बचाव के रूप में प्रयुक्त कर सकता है। क एक मजिस्ट्रेट के समक्ष सद्भावनापूर्वक च पर आरोप लगाता है। क ने कोई अपराध नहीं किया है।
क एक सैनिक है जो विधि के समा समादेशों के अनुवर्तन में अपने वरिष्ठ अधिकारी के आदेशों के अनुपालन में एक भीड़ पर गोली चलाता है, जिसके कारण कुछ लोग आहत हो जाते हैं। क ने कौन सा अपराध किया है? कोई अपराध नहीं। एक न्यायाधीश जो न्यायिक कार्य करते समय प्राप्त अधिकारों अथवा सद्भाव जिनके उसे कानून के स्वयं को प्राप्त होने पर विश्वास रखता है, जिसका उपयोग करते हुए न्यायाधीश ने अलग कोई कार्य करता है तो ऐसा कार्य कैसा कार्य होता है? अपराध नहीं है। क तथा ख नमक नामक निगम अधिकारियों ने ग द्वारा अवैध रूप से बनाए गए ढांचे पर वैधतापूर्वक ध्वस्त कर दिया और सामग्री को सुरक्षित अभिरक्षा में भेजवा दिया। क तथा ख द्वारा कौन सा अपराध किया गया? कोई अपराध नहीं। भारतीय दंड संहिता में कौन सा प्रावधान कहता है कि कोई बात अपराध नहीं है जो दुर्घटनावश हुई हो? धारा 80। निम्नलिखित में क्या भारतीय दंड संहिता की धारा 80 के अंतर्गत दुर्घटना से बचाव के आवश्यक घटक नहीं है? कार्य को समुचित सावधानी सतर्कता के किए जाने की आवश्यकता नहीं होती। क एक स्थान पर जहाँ बच्चे खेल रहे हैं, कुल्हाड़ी में से लकड़ी काट रहा है, कुल्हाड़ी छिटक जाती है और पास खड़े एक बच्चे को मार देती है। ख उत्तरदायी है उपेक्षा द्वारा मृत्यु कारित करने का। क कुल्हाड़ी से काम कर रहा है, कुल्हाड़ी का फल उससे निकल कर उछल जाता है और निकट खड़ा हुआ व्यक्ति उस उससे मारा जाता है। यहाँ क की ओर से उचित सावधानी का अभाव नहीं था तो उसका कार्य उसका कार्य उसका कार्य क्षम्य कार्य है और एक अपराध नहीं है। परीक्षा के दौरान एक पुरुष शिक्षक की तलाशी लेने के दौरान एक महिला अभ्यर्थी को पुरुष समझकर उसके पैंट की जेब पर अपना हाथ रख दिया। यह भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत शिक्षक ने किस धारा का अपराध किया है? कोई अपराध नहीं। एक श्रमिक एक श्रमिक छत पर चेतावनी देने के साथ बर्फ ने नीचे फेंक रहा है। एक राहगीर बर्फ के आघात से मर जाता है। श्रमिक दोषी नहीं है क्योंकि मौत दुर्घटनावश हुई है। निम्नलिखित में किस मामले में भारतीय दंड संहिता की धारा 81 के अंतर्गत आवश्यकता की दलील बचाव के रूप में नहीं दी जा सकती है? किसी भी निर्दोष व्यक्ति की लागत पर आरोपी की क्षति से बचाना। किसी के जीवन की रक्षा सामान्य तौर पर एक कर्तव्य कहा जाता है, किंतु उसका बलिदान सर्वोपरि कर्तव्य हो सकता है। क्वीन बनाम डुडले स्टीफेंस के प्रेक्षण किसके द्वारा किया गया था? लॉर्ड कॉलरिज। बचाव के रूप में आवश्यकता का दावा उस समय नहीं किया जा सकता जब कार्य किया गया हो, क्षति के पहुँचने के अंतर्निहित जोखिम के साथ। ये सारे एमसीक्यू हमारे आईपीसी के जनरल एक्सेप्शन से रिलेटेड है, जो कि 76 से लेके 106 तक हैं। Thank you.